नमस्कार में दिव्याद धराधर 30 खबरों में आपका स्वागत है चलिए जानते हैं देश प्रदेश के अब तके प्रमुख खबरों को बिहार की महा गटबंदन में 2025 का सुनाव तेजस्वी के चेहरे के साथ नरा जाएगा मुख्यमंत्री इंजीस कुमार के इस खोसना को लेकर राज उपिंद कुस्वाहा ने खुल कर अपनी नारजगी जाहिर की है जिसके बाद अब राज़त की तरफ उपिंद कुस्वाहा ने मोचा खोल दिया है जिस तरह से उपिंद कुस्वाहा ने तेजस्वी की जगह पिछली जातियों से किसी को उप मुखे मंत्री बनाने की मांग की उसके बाद राज़त ने साफ कर दिया है कि तेजस्वी को पहले स 609 नमबर पर थे और अब वे अचानक दूसरे नमबर पर आ गया है ये जादू कैसे हुआ राहुल ने सरकार पर आरोप लगाते हुए कहा एयरपोर्ट नियम को बदर कर हवाई अदे के ठेके अदानी सम्मो को दिये गया उपेंद्र कुस्वाह ने बरी चाल चली है उन्होंन एलान कर दिया है कि उन्हें पद की कोई लालसा नहीं है वे साधारन सदस्य बनकर जडियों के अंदर रहने को तयार है देश बर के सरकारी कर्मचारियों की तरफ से पुरानी पिंसन योजना को लागू करने की मांग की जा रही है कर्मचारियों की मांग को देखते वे विस्ते में मुस्किल होने की बात कही है बिहार के जडियों मलसी राधा चरंद साहा के आरा और पटना सित कई ठीकानों पर इंकम टेक्स की छापे मारी दूसरे दिन भी जा रही है इंकम टेक्स ने मंगलवा को विधान परसद के घर और अन्य प्रतिस ठानों पर डेट डा जा रहा है इसके लिए सरकपुल सहीच सामलिक रूप से जरूरी सभी तरह के विकास को तेज गती से आगे बढ़ाया जा रहा है इसी करी में लद्दाक में वास्तविक नियंतर न देखा के पास 13,000 फेट की उचाई पर इस्थित नियोमा एयर फील्ड को फाइटर जेट्स इसी ने सीमांचल और संताल परगना के पुलिस पदादिकारियों को विसेश रूप से सजग सतर्क रहने का निर्देश दिया है एक भाती यूवक अपने घर से पैदल हज यात्रा के लिए निकला उसे अब पाकिस्तान ने भी वीजा जारी कर दिया है पहले पाकिस्तानी इस चाप शिवग को वीजा देने से इनकार कर दिया था लेकिन कल यानी मंगलवार को पाकिस्तान ने हज यातरा करने के लिए सजग अरब की अपनी मेराथन यातरा पूरी करने के लिए हैं सेहाब को देश में प्रवेस्ट दे दिया है पटना की पिंकी कॉम्पेटिश्ट की तयारी करें पिछले 4 साल से नौकरी की आस्म है तेस्पी आदर को चिट्टी लिकर पिंकी ने बताया कि फ्रभात नाम के युवक से प्रेम करती है जो एक लेख़क है हाला कि पिंकी उसे प्रेपोस नहीं कर पा रही है क्योंकि वह पहले नौक्री करना चाहती है ड़िस बात का है कि कहीं वह नौक्री के इंतजार में बैठी ना रह जा और प्रेमी किसी और के साथ साधी ना कर ले सिध्री वाले साई बाबा भक्तों के लिए जल्द बडा तौफा मिलने जा रहा है यह मोदी हाइ स्पीध ट्रेन unre बारत को मुंबई जारी जंडी दिखाने वाले है बरी संख्या में सिद्धी जाने वाले भक्तों के लिए सिद्धी महत्वपून तीर तस्तल है लिसे कम समय में आरामदैक सफर में जाना अब और आसान हो जाएगा मुंबई से सिद्धी ट्रेन से 330 किलो मीटर का सफर है जिसे बंदै भारत से काफी कम समय में पूरा किया जा सकेगा बताया जा रहा है कि मुंबई से सिड़ी के बीच बंदे भारत से सफर तीन घंटे का हो जाएगा और जो अभीतर करीब साथ घंटे या उससे जादा का होता था गौतम अदानी मामले को लेकर बज़र चत्र के दोरान मचे हंगामे के बीच आज प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने लोगसभा में जवाब दिया है वहीं 9 फरवरी को दाजे सभा में जवाब देंगे इस मामले को लेकर विपक्स लगातार हमलावर बना हुआ है साथ परवरी को लोगसभा में राष्ट पती के अभी भासन पर चर्चा करते वे कॉंग्रिस सांसत राहूल गांती ने मोदी सरकार पर जम कर आरोप लगाये थे ड्रोन बनाने वाली कंप्रियों को नितिन गटकरी ने सुझाब दिया है कि अभी ड्रोन में लीथियम बैटरी से चलने वाले इंजन का परियोग हो रहा है भारत के बारे में बार बार जूट बोल रहा है। भारत ने पाकस्तान के अलोचना करते हुए कहा है कि इसलामाबाद में असुरक्षा की गहरी भावना है और इसने भारत और उसकी धर्म निट्पिक छवी के खिलाफ नफरत पहलाने की साधिस रची है। दया और नहीं वरतमान का ग्यान है। फ्रांस की कॉस्मेटिक कंपनी लॉरियल के खिलाफ संतावन मुकद में दर्ज किये गया है। शिकागो की संगी अदलत में दावा किया गया है कि लॉरियल और अन्य कोस्मेटिक कंपनियों वालों को सीधा करने भाव मुलायम बनाने के कई घातक केमिकल का इस्तिमाल करती है ऐसे उपादों के कारण कैंसर और अन्य बीमारियों का खत्रा रहता है अंतरास्टिय उजय जिंसी के कारेकारी निदेशक फती बिरोल ने कहा है कि जी ट्वंटी देश प्रेड़ना के स्टोप के रूप में पहली बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी द्वारा प्रस्तावित लाइफ पहल का उप्योग कर सकते हैं उन्होंने कहा है कि या पहल जलवायू परिवर्तन जैसे चुन्नोतियों का सामाधान करने में मदद कर सकती है लोगसावा में राश्टपती के अभी भासन पर चर्चा के दौरान टीमसी सांस और ISI के कहर धाने की जमीनी हकिकत के कबरिच से पाकिस्तान बुरी तरह बौकला गया है इसको सिरीज के रूप में भारतिय मीरिया ने कवर किया है पाकिस्तान ने इसको रोकने के लिए सोसल मीडिया के दिगज कंपनी ट्वीटर से गुहार लगाई तो उसने पाकिस्तान क अनुरोद को ठुकडा दिया और इसको लेकर के किसी भी तरह से गलत होने की बात को भी खारिज कर दिया भारत और अमेरिका के बीद जल्दी एक महत्वा पूर्ण रक्षा समझोता हो सकता है अमेरिका के इस ड्रोन को दुनिया का सबसे सकती साली ड्रोन करार दिया जाता है इसके आने से हिंद महासागर में भारत की ताकत बरेगी जिससे चिन की गत्र विदियों पर नियंतरन रखा जा सकेगा भारत में दूद डेरी के छेतर का तेजी से विस्तार हो रहा है असमें भारत दूद उत्पादन के मामले में दुनिया के सभी देशों को पीछे छोड़ते वे नंबर वन पर गया है इसकी जानकारी के इंद्रिय मतस्य पालन पशुपालन और डेरी मंतरी पुडुसुत्तम रूपला ने मंगलवार को संसत में दी है लोग समा में पूछे के सवाल का जवाब देते वे मंतरी ने बताया है कि भारत दुनिया का सबसे बड़ा दूद उत्पादक देश मन गया है साल 2021 में भारत ने दुनिया के कुल हिस्से का 24 विजदी योगदान दिया है स्री लंका में भारती निवेश के लाबों को रेकांकित करते वे पीम गुनवर्धन ने इस बात पर प्रकास डालाए कि लंका असोक ले लेंड दौरा उप्योग किये जाने वाले 90 प्रतीसत घटक स्वादेशी थे इस कारेकरम में उच्चा यूक्त गोपाल बागले ने कहा है कि भारत सरकार और भारती कॉर्परेट दोनों ऐसे संबंद बनाने के लिए काम कर रहे हैं जो लोगों के लिए फायदे मंद हो उन्होंने कहा है कि प्रधानमंथी नरेंद्र मोदी की परोसी पहले नीती की तहट भारत के भीतर और बाहर मित्र परोसियों का विसेज ध्यान रखा जाता है भारत के मशूर उद्योगपती गोटम अडानी इन दिनों विवादों से घिरे हुए है इसा नहीं कि अडानी पर सिर्फ सवाल उठा रहे हैं उन्हें भारत के कई बरे लोगों से समर्थन भी मिला है इन्ही में सामिल आईए सबसर्ट साफ एसल ने उद्योगपती गोटम अडानी का समर्थन किया उन्होंने अडानी की तारीफ करते हुए कहाए कि वाब भारत को सीर्फ पर देखना चाते हैं फार्मासिस्ट बनने और फार्मेसिक काउंसिल में रजिस्ट्रेशन से पहले अब एक्जिट एक्जाम देना जरूरी होगा परिक्षा पास करने वाले फार्मासिस्ट अब स्टेट और इंडियन काउंसिल में रजिस्ट्रेशन करा पाएंगे फार्मेसिक कॉलेज़ों से साथ गार कर फरजी डिगरी डिपलोमा के बरते मामलों पर लगाम कसने के लिए फार्मेसिक कॉंसल आफ इंडिया ने यह कदम उठाया है जम्मु कस्मीर की पूर्व मुख्य मंद्री और पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की नेता महभूवा मुफ्ती ने का कि बुल्डोजरों से घरों को गिराकर भाजपा ने राज़े को अफगानिस्तान में बदल दिया है राज़े में चलाए जा रहे है अथिक्रमन विडोधी अभियान को लेकर केंट पर निसाना साथ वे महभूवा मुप्ती ने कहा है बुल्डोजरों की वज़ा से आज कस्मीर आपको अफगानिस्तान जैसा दिखेगा भुटान की नेशनल असेमली के अध्यक्ष बांग्चुक नाम ग्याल के नेतरित में भुटान के एक संसदी प्रतिनिधी मंडल ने मंगलवार को राश्टपती भवन में राश्टपती ज्रौपदी मूर्मू से मुलाकात की प्रतिनिधी मंडल का स्वागत करते वे राश्टपती मूर्मू ने कहा है कि हम भारत और भुटान के बीट बहु मुकी और अध्वीतिये मित्रता को बहुत महत्व देते हैं भारत भुटान के साथ भी पक्षिय सहयोग के ने छेत्रों जैसे अंत्रेक्ट सहयोग स्मार्ट क्रेसी युवा और खेल स्टार्टप नवी करनी है उज़ा और डिजिटल विकास में प्रवेश कर रहा है ताकि भुटान की शाही सरकार को भी सभी के लिए सम्रिदी के अप प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी और गौतम हडानी के संबद में की टिपणी को लेका राहूल गांधी पर निशान असाधा है उन्होंने कॉंग्रिस नेता राहूल गांधी के खिलाफ करवाई की मांग करते वे कहाई कि संसद में उनके बयान भ्रामक अपमांजनक और आरोप लगाया और कहा कि उन्होंने प्यम मोधी पदस्ता वेजी साक्षी के बिना क्रोनी कैपिलिजम का आरोप लगाया है हाली में भुकम ने तुर्की और सिरिया में हजारों लोगों की जान ले ली और सैक्रुन इमार्तों को नस्ट कर दिया अभी तक 8000 लोगों की मौत की सूचना मिली है ऐसे में सबसे बड़ा सवाल अब लोगों के मन में यहा है कि भारत भुकम के प्रति कितना सम्वेदा सील है सरकार के अनुसार भारत का लगबग 99% भूभाग अलग अलग दिवता के भुकमपों के प्रति सम्वेदन सील है आठ राजे और केंट शासित प अंगलबार को अजीवों गरीब नजारा दिखाई दिया भगवान केशब देव को कोट में हाधिर होना पड़ा दरसल 23 जनवरी को कोट में सुनवाई हुई थी उस वक्त कोट ने 6 नंबर पर वाधी बनाए गया भगवान केशब देव को गैर हाधिर माना था इसके बाद अन्यवाधी भगवान की प्रतिमा बत्तोर वाधी कोट लेकर पहुंचे चीन के जासुसी गुबार को लेकर बरा खुलासा हुआ है अमेरिक अधिकारियों का दावाई कि चीन ने ना केवल अमेरिका और भारती बलकि कई अन्य देशों में भी अपने जासुसी गुबारे अमेरिका ने इसके लिए फाइटर जेट एफ 22 की मदद ली थी आने चाहिए आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्षन बॉक्स में लिकर जरूर बता आज के लिए इतना ही धन्यवाद